हेलो टू एवरीवन तो स्टार्ट करते हैं third lecture geothermal power plants का। यहाँ पर मैं पढ़ाने वाला हूँ difference between geothermal and normal coal वाले जो हमारे पावर प्लांट है उनके बारे में। साथ ही साथ environmental considerations merit demerit and applications तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जियोथर्मल और नॉर्मल पावर प्लांट में जो कॉमन चीज़ है वो है स्टीम ड्राइव टरबाइंस। दोनों के केस में हम स्टीम की ही बात कर रहे हैं, बट हमारे जो नॉर्मल पावर प्लांट्स हैं वो जो सिटी में सिचुएटेड आपने देखे होंगे उसमें हम कोल का इस्तेमाल करते हैं। तो आप सिंपल से डिफरेंसेस क्रिएट कर सकते हैं कि कोल से कितना पॉल्यूशन होता है, बट हम इसको हाई रेंज के पावर प्लांट बना सकते हैं। ये हम सिटी के अंदर भी सिचुएट कर सकते हैं, मेगावाट रेंज भी बहुत हाई होती है। तो यही सारे डिफरेंसेस हैं कि अवे फ्रॉम the city होते हैं जियोथर्मल, फ्लूइड जो होता है वो लो टेम्परेचर पर रहता है, जबकि यहाँ पर हम हाई टेम्परेचर कर सकते हैं। पाँच से लेकर पंद्रह मेगावाट के रेंज के छोटे छोटे पावर प्लांट्स को बनाया जाता है। स्टीम वहाँ पर कोल को बर्न करके प्रोड्यूस करते हैं, यहाँ जियोवेल से हम निकालते हैं। ये कंटिन्यूअसली चलते रहते हैं जियो पावर, जबकि हमारे नॉर्मल जो पावर प्लांट है उसको हम बंद कर सकते हैं। अर्थ से एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, कोल को बर्न नहीं करते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पॉल्यूशन को कम करता है। और नेचुरल रिसोर्स को इस्तेमाल करने का मतलब हम एक रिन्यूएबल सोर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे हमें जो एनर्जी मिलेगी वो कभी भी ना खत्म होगी। अब एनवायरमेंटल कंसिडरेशन देखिए, जब भी हम ऐसे काम करेंगे ऑब्वियसली वो एनवायरनमेंट को तो परेशान करेंगे। हम जब भी ड्रिलिंग करते हैं या इस टाइप की गैसेस को बाहर निकालते हैं तो हम ये नहीं कह सकते कि ये कंप्लीटली पॉल्यूशन फ्री है। इसमें से H two S, ammonia, methane, carbon dioxide भी प्रचुर मात्रा में निकलती है। नॉइज पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा होता है because of the drilling. और साथ ही साथ जैसे मैंने बताया सरफेस डिस्टर्बेंसेस जैसे भूकंप भी आ सकता है, लैंडस्केप भी हो सकते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें पॉसिबल है, लैंडस्लाइड्स भी हो सकते हैं। उसके साथ साथ जो हमारे ड्राई रॉक्स हैं अंदर, हमारे अर्थ क्रस्ट के अंदर, उसको ठंडा करने के लिए या स्टीम प्रोड्यूस करने के लिए बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ पानी चाहिए। छोटे से पानी, ऐसा नहीं कि हम थोड़ा सा पानी इस्तेमाल करें, ठीक, तो उसकी वजह से पानी भी हमारा ख़त्म होता चला जाएगा। तो ये सबसे बड़ा फैक्टर है कि वाटर लेवल यहाँ पर कम होता चला जाएगा, क्योंकि यहाँ ज़्यादा हमें पानी की ज़रूरत होगी। स्टेनलेस स्टील के सारे इक्विपमेंट होने चाहिए जिससे कॉस्ट बढ़ जाएगी। कॉपर को भी हमें प्रोटेक्ट करना पड़ेगा जिससे हमारी कॉस्ट बढ़ जाएगी। Huge quantity of underground water जो है वो भी इस्तेमाल होगा। सो इस वजह से वाटर लेवल कम हो सकता है, वाटर स्केलिंग प्रॉब्लम हो सकती है, इरोजन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जो स्टीम निकलेगी उसकी वजह से डेंस फॉग हो सकती है, हार्मफुल सब्सटेंसेस और कभी-कभी रेडियो एक्टिव मटेरियल भी वहाँ पर निकलते हैं और साथ-साथ में कुछ सॉलिड पार्टिकल्स भी वहाँ पर निकलते हैं जो लगभग 300 से 1500 ppm होते हैं, जो कि लगभग 25 से 50% उस पर्टिकुलर स्टीम के अंदर मौजूद होते हैं। बट फायदा ये है कि ये इन एग्जॉस्टिव मतलब रिन्यूएबल, कभी भी ना खत्म होने वाली, सालों साल चलती रहेगी, कभी नहीं रुकेगी, सबसे सस्ती, या फिर कंबशन में भी कहें कि कोई फ्यूल की आवश्यकता नहीं है। लोड फैक्टर सबसे ज़्यादा, मतलब कम से कम पॉल्यूशन में ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करने वाला। CO2 और SO2 निकलते तो हैं बट कम मात्रा में निकलते हैं, और इसको हम किसी एनर्जी सप्लाई में मतलब हीट को डायरेक्टली यूज कर सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिक पावर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तो सारे काम इससे कर सकते हैं। डीमेरिट्स वही, एंड हम बात करें तो एनवायरमेंटल कंसिडरेशन की, पॉल्यूशन फ्री नहीं होती है। पंप्स जो हम इस्तेमाल करते हैं वो तीन से चार गुना ज़्यादा, यहाँ पर तो दो से तीन लिखा है, मैंने नेट पे पढ़ा था, चार गुना ज़्यादा भी हमें इस्तेमाल करना पड़ सकता है एक particular X amount of megawatt electricity को प्रोड्यूस करने के लिए। तो पंपिंग एक्शन यहाँ पर ज़्यादा होता है, ज़्यादा मिनरल कंटेंट होते हैं पानी में, जिसकी वजह से सॉइल इरोजन्स या बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं, नॉइस पोल्यूशन अगर हो सकता है, सॉइल डिप्लीशंस, और लार्ज एरिया भी हम खाली करवा लेते हैं अगर ऐसी हमें स्टेट्स पता लगती हैं जहां पर इस टाइप के प्लांट्स बन सकते हैं। Applications ऑब्वियसली सबसे पहली तो इलेक्ट्रिसिटी, उसके अलावा हम उसको एक्वाकल्चर, हॉर्टिकल्चर, थर्मोकल्चर और कमर्शियल यूज के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे industrial processing heat, space heating जैसे हमने सोलर में किया था, सॉल्ट प्रोडक्शन करने के लिए, प्लास्टिक मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, फिश ड्राइंग और फिश मील प्रिपेयर करने के लिए, dried milk, food processing, sewage heat treatment, as well as somewhere हमें छोटी छोटी जगहों पर रेजिडेंशियल और इंडस्ट्रियल स्पेस हीटिंग और और कूलिंग पर्पस के लिए, वाटर हीटिंग पर्पस के लिए, not cooling, हम इस्तेमाल करते हैं इस टाइप की एनर्जी को, that is geothermal energy. So यहाँ हमने फाइनली ख़त्म किया Geothermal एनर्जी के को। अब हम नेक्स्ट यूनिट में MHD, that means magneto hydrodynamics शुरुआत करने वाले हैं। Thank you all.